Hello students, welcome to geography classes. Practical geography के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम Aerial Photographs से रिलेटेड कुछ इम्पॉर्टेंट प्रैक्टिकल्स करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले हम Aerial Photograph जो होती है उस पर जो प्रिंसिपल पॉइंट होता है यानी कि प्रधान बिंदु होता है वो अंकित करना सीखेंगे। सबसे पहले क्या सीखेंगे? प्रिंसिपल पॉइंट को डिमार्केट करना। दूसरी चीज़ जो आज के इस वीडियो में देखेंगे वो हम जो Aerial Photographs की मार्जिनल इंफॉर्मेशन होती है, क्योंकि जो Aerial Photographs होती हैं उसके मार्जिन्स पे जो है कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई हुई होती है, तो वो इन्फॉर्मेशन जो है उसमें क्या-क्या होता है वो हम देखेंगे। और तीसरी चीज़ जो है Aerial Photograph पर इंटरप्रिटेशन के कुछ बिंदु हम देखेंगे, क्योंकि जो है हम नंगी आंखों से देखेंगे तो कुछ मोटी-मोटी चीज़ें जो है Aerial Photographs पर जो हम डिमार्केट कर सकते हैं उनको जो है हम समझने की कोशिश करेंगे। तो Aerial Photographs के माध्यम से जो है मैं आप लोगों को बताऊंगी कि किस तरह प्रिंसिपल पॉइंट जो है डिमार्केट किया जा सकता है, किस तरह से उसका जो है कॉन्जुगेट प्रिंसिपल पॉइंट मार्क किया जा सकता है और किस तरह से मार्जिनल इंफॉर्मेशन निकाली जा सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, let's start.
हाँ, तो ये देखिए मेरे पास जो है ये दो Aerial Photographs हैं। एक ये जो है black and white Aerial Photograph है, इसको आप देख पा रहे होंगे, ये black and white Aerial Photograph है। और दूसरी जो है ये कलर्ड Aerial Photographs है। अब हम इस पर जो है प्रिंसिपल पॉइंट निकालना सीखते हैं। प्रिंसिपल पॉइंट के साथ जो है पहले हमें फाइड्यूशियल मार्क पता होने चाहिए। तो ये जो है आप ये देखिए यहाँ पर ये जो चिन्ह है, ये यहाँ पर इसकी भुजाओं पर जो चारों चिन्ह हैं ये जो है आपके फाइड्यूशियल मार्क हैं। ओके, अब इसी तरह जैसे ये भुजाओं के मध्य थे, कॉर्नर के मध्य भी जो है फाइड्यूशियल मार्क होते हैं। यहाँ आप देख पाएंगे ये फाइड्यूशियल मार्क है, ये फाइड्यूशियल मार्क है, ये है और ये है। अब जो है इसका हम प्रिंसिपल पॉइंट निकालने के लिए क्या करेंगे कि ये जो मार्क्स हैं, फाइड्यूशियल मार्क्स हैं, इनको सिंपली ज्वाइन कर देंगे स्केल से बिल्कुल सीधा पैरेलल जो है एक दूसरे पे समकोण बनाते हुए। ओके, तो इस तरह से जो है हम इसको ज्वाइन कर देंगे और इसका जो मिलन बिंदु है वो हमें किस रूप में प्राप्त होगा, वो हमें फाइड्यूशियल मार्क के रूप में प्राप्त होगा। ये जो है अब यहाँ पर ये देखिए, ये जो है इसका प्रिंसिपल पॉइंट है क्योंकि यहाँ पर फाइड्यूशियल एक्सिस इंटरसेक्ट कर रही है। इसी तरह अगर कॉर्नर वाली होंगी तो क्या करेंगे, तो भी जो है हम इनको ज्वाइन कर देंगे।
इनको जो है हम इस तरह से बिल्कुल मिलाकर ज्वाइन कर देंगे। ये फाइड्यूशियल एक्सिस खींच दिया हमने दो फाइड्यूशियल मार्क को मिलाते हुए, और ये जो है हमने अगला फाइड्यूशियल एक्सिस खींच दिया। अब आप देख रहे हो यहाँ पर ये भी, इसका भी जो मिलन बिंदु है ये आपका क्या कहलाएगा, principal point of the image. ये प्रिंसिपल पॉइंट जो है वो बिंदु है जहाँ पर स्केल बिल्कुल एक्यूरेट होता है, और यहाँ हम वर्टिकल एयर फोटोग्राफ्स की बात कर रहे हैं। ओके, हम जो है वर्टिकल एयर फोटोग्राफ्स की बात कर रहे हैं। तो ये जो है हमारे प्रिंसिपल पॉइंट हमें आ, मिल गए। एग्ज़ाम में जो है आप लोगों से Aerial Photograph देकर और प्रिंसिपल पॉइंट मार्क करवाने के लिए पूछा जाता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली फाइड्यूशियल मार्क आपको देखने हैं। वो फाइड्यूशियल मार्क या तो जो है भुजाओं पर होंगे या फिर जो है वो आपके कॉर्नर्स पर होंगे। तो जैसे भी आपकी Aerial Photograph पर है उसको जो है आप आपस में मिला देंगे। ये फाइड्यूशियल मार्क एक्चुअली कैमरे के मार्क होते हैं जो कि फिल्म पर स्वतः अंकित हो जाते हैं। ओके, तो इस तरह से जो है आप ये इस पर फाइड्यूशियल जो मार्क है उसको मार्क, हाँ, तो इस तरह से जो है आप इस पर अपने प्रिंसिपल पॉइंट को मार्क कर लेंगे। अब प्रिंसिपल पॉइंट मार्क करने के बाद जो है अगर आपको कॉन्जुगेट प्रिंसिपल पॉइंट मार्क करने के लिए कहा जाएगा तो आपको एक ही एरिया की दो सक्सेसिव Aerial Photograph दी जाएंगी। ठीक है, जो है सक्सेसिव दी जाएंगी, यानी कि जिस ए, जिस एरिया की ये फोटोग्राफ है ओवरलैप होता है तो अगली जो फोटोग्राफ है उसमें ये एरिया आपको दिखाई देगा, या तो इधर का एरिया दिखाई देगा या इधर का एरिया दिखाई देगा। तो इस तरह ये वाला जो पॉइंट है, ओके, ये वाला जो प्रिंसिपल पॉइंट है ये दूसरी फोटोग्राफ पर भी कहीं मिलेगा। मान लीजिए कि इसके आगे का जो है Aerial Photograph आपको मिला है, उस Aerial Photograph पर ये, क्योंकि 60% ओवरलैपिंग हमें ज़रूरी होती है स्टीरियो पेयर्स के लिए, है ना, 60% की ओवरलैपिंग जो है ज़रूरी होती है। अगर 60% ओवरलैपिंग होगा तो इसका मतलब ये है कि ये जो एरिया है, इतना एरिया जो है वो आपको दूसरे Aerial Photograph पर भी मिलेगा। जब दूसरे Aerial Photograph पर इतना एरिया मिलेगा तो आपको ये जो प्रिंसिपल पॉइंट है ये भी उस दूसरी फोटोग्राफ पर मिलेगा। तो ये जो प्रिंसिपल पॉइंट है ये दूसरी Aerial Photograph पर जहाँ अंकित होगा, ओके, दूसरी फोटोग्राफ पर जहाँ अंकित होगा उसको हम जो है कॉन्जुगेट प्रिंसिपल पॉइंट बोलेंगे। अब क्योंकि मेरे पास जो है सक्सेसिव फोटोग्राफ्स नहीं है तो मैं इसी तरह जो है आपको बता पाऊंगी कि ये जो प्रिंसिपल पॉइंट है वो सक्सेसिव अगली जो Aerial Photograph पर उस पर जहां आपको मिलेगा वो आपका क्या कहलाएगा, कॉन्जुगेट प्रिंसिपल पॉइंट। ओके, अब जो है हम Aerial Photographs की कुछ जो है वो देख लेते हैं कि Aerial Photographs के मार्जिन पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई थी, उस मार्जिन इन्फॉर्मेशन को थोड़ा सा देख लेते हैं, क्योंकि वाइवा के टाइम जो है Aerial Photograph दिखाकर उससे संबंधित सूचना जो है आप लोगों से पूछी जा सकती है। तो ये एक Aerial Photograph है। इस Aerial Photograph के आप यहाँ पर देखेंगे है ना। यहाँ आप देखेंगे ये चार तरह के मार्क जो है अंकित हैं, ये आपको हर Aerial Photograph पर मिलेंगे। कई बार जो है उसकी प्रोसेसिंग के टाइम ये इतने एरिया को जो है निकाल लिया जाता है और ये मार्जिनल इन्फॉर्मेशन या तो कट जाती है या अधूरी हो जाती है, लेकिन ये हर Aerial Photograph पर होती है। तो ये जो मार्जिनल इन्फॉर्मेशन है ये क्या-क्या होते हैं एक बार इसको देख लेते हैं। सबसे पहले आपको इधर वाला ये जो नंबर मिलेगा ये इमेज आइडेंटिफिकेशन है, रिकॉर्ड इमेज आइडेंटिफिकेशन है, ये जो इमेज का आइडेंटिफिकेशन नंबर है। ओके, इसके बाद अगली यहाँ पर आप देखेंगे घड़ी का निशान बना हुआ है, तो ये घड़ी का निशान वास्तव में जो है क्लॉक होती है और इस क्लॉक से जो है आप देख सकते हो बिल्कुल कि जो है टाइम भी आपको जो है पता चलेगा। ये, ये जो इसमें जो है आपको पता नहीं कैमरे में दिखाई देगा या नहीं दिखाई देगा, लेकिन ये जो Aerial Photograph है ये चार बजे के लिए हुई दिखाई दे रही है, इस घड़ी में साफ टाइम नज़र आ रहा है। ठीक है, तो ये जो है हमें टाइम के बारे में भी बताती है और टाइम जब हमें पता चल जाता है, टाइम हमें पता चल जाता है तो हम परछाई वगैरह इनका भी जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसके बाद जो है यहाँ पर अगला जो ये आपको दिखाई दे रहा है ये बबल है, और बबल है, ये आपको क्या करता है, ये एरोप्लेन की लेवलिंग के काम आता है, लेवलिंग के काम आता है। और यहाँ पर हमें ये पता चलेगा कि ये वर्टिकल एयर फोटोग्राफ लेते हुए ये जो एरोप्लेन था ये सेंटर में था या नहीं। आप सर्वेइंग में जो है बबल यूज़ करते हैं ना, स्प्लिट लेवल यूज़ करते हैं, ये स्प्लिट लेवल नहीं होता है लेकिन ये लेवल होता है। तो इसको देखने पर हमें ये पता चलता है कि Aerial Photograph लेते समय हमारा जो एरोप्लेन है वो, वो वर्टिकली जो है बिल्कुल ठीक था या नहीं। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये आपको अल्टीमीटर दिखाई दे रहा है। अल्टीमीटर का जो काम है वो क्या है, अल्टीमीटर का काम है कि ये आपको जो है अल्टीमीटर आपको अ, क्या लेकर देता है, ऊंचाई बताता है, एरोप्लेन की ऊंचाई बताता है कि जिस समय ये फोटोग्राफ ली गई थी उस समय Aerial Photograph की, एरोप्लेन की जो ऊंचाई है वो क्या थी। अब ये फोकल लेंथ हमारे पास, इसी से फोकल लेंथ निकलती है, ये जो बबल है, और यहाँ पर अल्टीमीटर हो गई, यानी कि हमारे पास फोकल लेंथ निकल आई और हमारे पास हाइट निकल आई। इन दोनों के बेस पर हम स्केल निकाल सकते हैं। ओके, तो इस तरह से जो है इनका कार्य होता है। अब यहाँ पर एक जो है ये Aerial Photograph है, इसकी कुछ जो है और मार्जिनल इंफॉर्मेशन को हम देख लेते हैं। ये चार चीज़ें तो मैंने आपको बता दी कि ये जो है रिकॉर्ड इमेज आइडेंटिफिकेशन है, ये वाला जो है वो रिकॉर्ड इमेज आइडेंटिफिकेशन है। ये आपकी जो है क्लॉक है, ये आपका बबल है जिससे फोकल लेंथ निकाली जाती है, और ये जो है आपका ऑल्टीमीटर है जिससे कि हाइट का पता चलता है। ओके, इसके अलावा भी जो है कई मार्जिनल इंफॉर्मेशन Aerial Photograph पर होती है। ये एक Aerial Photograph है, इसके जो है चीज़ें जो है आपको दिखाने की कोशिश करती हूँ। जैसे यहाँ पर ये आप देखेंगे कि ये नंबर्स जो है Aerial Photograph पर दिए हुए होते हैं। ओके, ये वाले नंबर देखो, तो ये जो नंबर है ये किस तरह से काम करते हैं। ये जो नंबर ये जो ये जो नंबर्स हैं, ये नंबर्स का जो है कुछ मतलब होता है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है आपको 362 ए लिखा हुआ मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो 362 1362 है, तेरह बासठ लिखा हुआ है, तो ये तेरह बासठ जो है क्या है, <coughs> ये टास्क नंबर है। ये जो है आपका क्या होता है, टास्क नंबर होता है। ये हर Aerial Photograph पर आपको अंकित मिलेगा। इसके नीचे जो, इसके आगे जो है आपको ए, बी या सी तीन चीज़ें, तीन लेटर्स जो है लिखे हुए मिलेंगे। इसका मतलब ये है कि किस एजेंसी के द्वारा ली गई है, क्योंकि आपको पता है कि भारत में तीन ही एजेंसियां हैं जो कि एरियल फोटोग्राफ्स लेने के लिए अधिकृत हैं। तो उनमें से इंडियन एयरफोर्स है एक, एक air survey company Kolkata Dumdum है, और एक जो है national remote sensing agency Hyderabad है। तो इन तीनों के जो मार्क हैं वो आपको मिलेंगे। अगर ए लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि इंडियन एयरफोर्स ने ये Aerial Photograph ली है, और अगर बी लिखा हुआ है तो इसका मतलब एयर सर्वे कंपनी कलकत्ता ने जो है ये Aerial Photograph ली है। अगर सी लिखा हुआ है तो इसका मतलब national remote sensing agency Hyderabad ने जो है इस Aerial Photograph को लिया है। ओके, तो यहाँ पर ये जो चीज़ है ये, ये आ, क्या हुआ, ये टास्क नंबर और इसके आगे एजेंसी नंबर। इसके बाद जो है फोटोग्राफिक नंबर होता है और स्ट्रिप नंबर होता है। फोटोग्राफिक नंबर यहाँ आप देख रहे हैं एट इलेवन लिखा हुआ है। ओके, एट इलेवन लिखा हुआ है। तो इस एट इलेवन में जो है एट क्या है आपका जो है फोटोग्राफिक नंबर है और इलेवन जो है वो आपका स्ट्रिप नंबर है। अब ये स्ट्रिप नंबर क्या होता है, एक बार जो है आपको बताती हूँ। बुक में एक डायग्राम था, उसको मैंने रखा था आप लोगों के लिए। ये देखिए, ये जो है एरियल फोटोग्राफ्स इस तरह से लिए जाते हैं, है ना। एक एरिया के जो है इस तरह से एरियल फोटोग्राफ लिए जाते हैं। और ये जो है आपका क्या है, ये ओवरलैपिंग है, है ना। यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहा है, ये जो है ये ओवरलैपिंग हो रही है। तो इस तरह ये जो है फोटोग्राफिक नंबर होते हैं, ये one number, two number, three number, four number, five number, six number, ये तो फोटोग्राफिक नंबर हो गए। एक फ्लाइट लाइन है उसके जो है साथ में फोटोग्राफिक नंबर होते हैं। अब हमारी फ्लाइट स्ट्रिप क्या होती है, फ्लाइट स्ट्रिप क्या होती है कि ये जो है यहाँ से जो है मान लीजिए ये पहले यहाँ से जो है हमारा एरियल फोटोग्राफी स्टार्ट हुई है। ओके, यहाँ से एरियल फोटोग्राफी स्टार्ट हुई है, तो इसका मतलब ये है एरियल फोटोग्राफी स्टार्ट हुई है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ये जो है इसकी पहली स्ट्रिप है। ओके, उसके बाद एरोप्लेन घूमकर इधर आया तो इसका मतलब ये स्ट्रिप नंबर टू है। उसके बाद घूमकर वापस इधर आया तो इसका मतलब ये स्ट्रिप नंबर थ्री है। अब इसके आगे अगर और भी जाएगा तो वो स्ट्रिप नंबर फोर होगी, फिर और आगे आएगा स्ट्रिप नंबर सिक्स होगी, स्ट्रिप नंबर सेवन होगी। तो इस तरह से जो है स्ट्रिप्स के नंबर इस पर अंकित होते हैं। तो यहाँ पर जैसे जो है आपको लिखा हुआ है एट और इलेवन लिखा हुआ है, तो एट जो है वो आपकी फोटोग्राफ नंबर है और इलेवन आपका स्ट्रिप नंबर है।
ओके, उसके बाद जो है ये रिकॉर्ड इमेज आइडेंटिफिकेशन और क्लॉक वगैरह ये सारा जो है मैं आपको बता चुकी हूँ। हाँ, इसके अलावा एक चीज़ और होती है इसमें जो है नेगेटिव नंबर और प्रेस नंबर होता है। यहाँ इस Aerial Photograph पर यहाँ पर जो है आपको ये पता नहीं इसमें जो है धुंधला है, दिखाई नहीं दे रहा होगा, मैं दूसरी फ़ोटोग्राफ लेती हूँ। हाँ, यहाँ पर ये वाली फ़ोटोग्राफ जो है ये देखो, इस फ़ोटोग्राफ पर यहाँ पर जो है नंबर लगे हुए होते हैं, है ना, यहाँ पर जो है कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं। तो ये जो नंबर हैं ये आपके क्या होते हैं, ये आपके नेगेटिव नंबर होते हैं और प्रेस नंबर होते हैं। इसमें से जो चार नंबर में है, जैसे यहाँ पर वन थ्री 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 लिखा हुआ है, बिल्कुल स्मॉल अक्षर्स में होता है ये, तो ये जो है वन थ्री थ्री जो है ये आपका क्या है, ये नेगेटिव नंबर है। और उसके बाद इसी के साथ में जो है छः डिजिट का एक नंबर और है, ये आपका जो है प्रेस नंबर होता है, यानी कि जहाँ से जो है ये फ़ोटोग्राफ प्रिंट हुई होंगी शायद वो जो है इसका प्रेस नंबर होता होगा। तो इस तरह ये नेगेटिव नंबर और प्रेस नंबर। तो इस तरह इस Aerial Photograph पर जो है आपको कितनी मार्जिन पर ही कितनी इन्फॉर्मेशन जो है दी हुई होती है, और प्रॉपर Aerial Photograph जिस पे सारी मार्जिनल इन्फॉर्मेशन दी हुई हो तो उससे तो जो है और ज़्यादा चीज़ें आप आसानी से निकाल सकते हैं। अब हम क्या करते हैं कि इन Aerial Photograph पर थोड़ा सा जो है अपना मतलब इनमें चीज़ों को पहचानने की कोशिश करते हैं। हालांकि जब Aerial Photograph से सूचनाएं निकाली जाती हैं तो क्या होता है कि एक तरफ Aerial Photograph रखी जाती है और एक तरफ उसी एरिया का मैप रखा जाता है। तो उस मैप के माध्यम से Aerial Photograph पर कुछ चीज़ें तो आपको मिल जाएंगी, मोटी-मोटी चीज़ें तो मिल जाएंगी क्योंकि मैप बहुत पहले का है, लेकिन जो मेन चीज़ें हैं वो मिल जाएंगी। तो उन मैप की सहायता से Aerial Photograph पर उनको मार्क किया जाता है और उसके बाद चेंजेस को डिटेक्ट किया जाता है, चेंजेस को जो है निकाला जाता है। अब जैसे यहाँ पर ये Aerial Photograph अगर आप देखेंगे तो इस Aerial Photograph में आप देख पा रहे होंगे कि ये जो है पूरा ब्लैक एंड वाइट सा एरिया है। ये जो वाइट एरिया है, वाइट एरिया है बिल्कुल, तो इसका मतलब ये है, इस वाइट एरिया का मतलब ये है कि ये स्नो एरिया होगा, क्योंकि आपको पता है स्नो जो है सबसे ज़्यादा रिफ्लेक्शन करती है और इमेज पर बिल्कुल लाइट नज़र आती है, और वाटर जो है वो सबसे डार्क नज़र आता है। ओके, तो ये जो एरिया है ये स्नो होगा ज़रूर, तो ये जो है स्नो एरिया है। अब इसमें आप देख पा रहे होगे किसी तरह की कोई जो है सेटलमेंट आपको नज़र नहीं आ रही है, और ये जो एरिया है ये नंगी आंखों से देखकर तो ऐसा लगता है कि ये कोई पहाड़ी एरिया है। ओके, तो इस इमेज से जो है हम इतना निकाल सकते हैं कि यहाँ पर, अब यहाँ पर जो है आप कुछ लाइंस भी जो है दिखाई देंगी। ये जो लाइंस है, ये, ये वाली जो लाइन है देखो, ये पता नहीं आपको इस कैमरा में दिखाई देगा या नहीं, लेकिन जो मैं बोल रही हूँ उस हिसाब से देखें, ये लाइन जो है दिखाई दे रही है, इस लाइन को जो है हम ड्रेनेज लाइन के रूप में अंकित कर सकते हैं। जब आप इस फ़ोटो इस वीडियो को देखें तो प्लीज़ इसको जो है जो हाई रेजोल्यूशन जो होता है वीडियो की क्वालिटी को अच्छा करके देखें। साइड में जो थ्री डॉट्स होते हैं उसको देख के जो उस पर क्लिक करके आप इमे जो वीडियो की क्वालिटी है उसको अच्छा करें, क्योंकि माइन्यूट चीज़ें हैं, अगर आप जो है कम क्वालिटी पे देखेंगे तो आपको दिखाई नहीं देंगी। इसके बाद ये जो है दूसरी Aerial Photograph है। इस दूसरी Aerial Photograph में जो है आपको दिखाई देंगे कि यहाँ पर जो है कुछ एरिया जो है आपको दिखाई देगा, सेटलमेंट जो है आपको दिख सकती हैं। अब यहाँ पर ये जो है ये वाली जो फीचर है देखो ये इर्रेगुलर है और डार्क है, तो ऐसा लगता है कि ये कोई जो है ज़रूर वाटर बॉडी होगी, कोई झील वगैरह इस तरह की चीज़ जो है ये हो सकती है। ओके, एक और Aerial Photograph मेरे पास है, इस पे अगर आप देखेंगे तो आपको जो है और ज़्यादा अच्छे से दिखाई दे जो है ये किसी शहर की फ़ोटोग्राफ लगती है, किसी रेजिडेंशियल एरिया की है, क्योंकि यहाँ आप देखेंगे कि ये देखकर जो है पूरा समझ आ रहा है कि यहाँ पर कोई सेटलमेंट है, पूरी तरह से सेटलमेंट है। और इसके साथ से जो है जो रोड निकल रहे हैं, मतलब जो सीधी लाइनें हैं वो ऑब्वियसली रोड होंगी। और यहाँ जो है आपको दिखाई देगी ये जो है ये कर्व्ड लाइन है, तो इसका मतलब ये कोई जो है आपकी क्या हो सकती है, <coughs> ये आपकी रिवर हो सकती है। ओके, और इसमें सेटलमेंट के और भी पैचेस जो है दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर और भी जो है सेटलमेंट के पैचेस दिखाई दे रहे हैं। आ, कुछ और Aerial Photographs हैं, उन पे जो है मैं आपको कोशिश करती हूँ दिखाने की। एक Aerial Photograph जो है ये है, इस Aerial Photograph में जो है आपको कलर्ड Aerial Photograph है ये, तो इस Aerial Photograph में जो है आपको यहाँ पर ये दिख रहा होगा कि ये जो है पूरा सेटलमेंट जो है एरिया है। अब इस इमेज के इस कॉर्नर पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ क्या है, आपको दिखाई दे रहा है ग्राउंड जैसा दिखाई दे रहा है और इसके साथ में यहाँ पर बिल्डिंग है। तो ये ऐसा लगता है कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, कोई ऑफिस, इस तरह की चीज़ जो है हो सकती है। अब ये चीज़ हमें जो है जो साथ में हम मैप लेकर बैठेंगे उसी से पता चल पाएगी। यहाँ ये जो एरिया दिखाई दे रहा है ये जो है साफ-साफ दिख रहा है कि ये एग्रीकल्चरल लैंड जो है हो सकता है। यहाँ पर ये जो लाइंस जा रही हैं ये या तो रोड लाइन है या जो है आपकी रेलवे लाइन है। तो इस तरह से जो है आप इसमें सूचनाएँ निकाल सकते हैं, लेकिन पूरी सूचनाएँ निकालने के लिए तो आपको स्टीरियोस्कोप की सहायता पड़ेगी, क्योंकि इतनी माइन्यूट चीज़ें होती हैं, इसको हम ऐसे नहीं देख सकते हैं। स्टीरियोस्कोप की सहायता से जो है इसको देखा जा सकता है, क्योंकि उसमें जो है आपको पूरा एक थ्री डी इमेज इस एरिया की मिल जाएगी। अब यहाँ पर ये जो है इसमें आप देख रहे हैं कि पूरा एक जो है सघन क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि ये जो है इमेज के साइड में स्केल भी दिया हुआ होता है, वो कैलकुलेट करके लिख दिया जाता है। जैसे यहाँ पर one is to ten thousand scale लिखा हुआ है और यहाँ पर इसकी डेट भी लिखी हुई है नाइनटीन सिक्स एटी नाइन, यानी कि उन्नीस जून उन्नीस सौ नवासी की जो है ये Aerial Photograph जो है ली हुई है। तो ये जो है पूरा कंजेस्टेड देखकर हमें समझ आ रहा है कि ये किसी शहर की जो है एरियल फोटोग्राफी हो सकती है। इसके बाद ये एक और Aerial Photograph है। इस Aerial Photograph को देखकर हम पता लगा सकते हैं कि ये जो है एक कोस्टल एरिया की फोटोग्राफ है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे इसमें ये जो है पूरा का पूरा सघन बसा हुआ क्षेत्र है। इसके आगे यहाँ पर ये जो बिल्कुल डार्क है तो इसका मतलब ये जो है वाटर बॉडी है, कोई जो है सी कोस्ट है या जो है तटीय क्षेत्र है ये। और यहाँ पर जो है ये सारा का सारा जो है ये ये जो आपको लाइट नज़र आ रहा है ये एक्चुअली जो है कोस्ट है, जहाँ पर पानी जो है आता और जाता रहता है। गहरा पानी नहीं है इसलिए ये लाइट कलर में नज़र आ रहा है। और इसके अलावा जो है इसमें भी आप रोड्स को तो आइडेंटिफाई कर ही सकते हैं, है ना। ये सेटलमेंट एरिया है। और बारीक इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए तो आपको दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, पहला तो इस एरिया का मैप और दूसरा जो है स्टीरियोस्कोप। उसकी सहायता से जो है आप आसानी से इसको कैलकुलेट कर सकते हो। आ, कोशिश करूँगी कि एक और वीडियो बनाऊँ जिसमें मैं आप स्टीरियोस्कोप के बारे में जो है थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जो Aerial Photograph मैंने दिखाई है कुछ तो आपको इसमें समझ आया ही होगा। थोड़ा सा जो है इसको आपकी बुक में भी Aerial Photograph दी हुई होती है, उसके साथ जो है प्रैक्टिस करके जो है इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश कीजिए। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद आप सभी को। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए।